आप सभी के सवाल थे कि सर सामाजिक विज्ञान में इतिहास पोर्शन से कौन से विस्तृत उत्तरीय प्रश्न तैयार कर लें। आज मैं बताता हूं, इसके बाहर एक भी प्रश्न नहीं जाएगा। 100% यहीं से प्रश्न अगर ये तैयार कर लेते हैं तो आप 100% पेपर करके आएंगे। मैं बड़ी-बड़ी बातें नहीं करता हूं, मैं आपको पॉइंट्स देता हूं। मैं जो देता हूं वो कुछ होता है उसमें दम, नहीं तो नहीं देता हूं भाई साहब। जिस भाषा में मुझे समझ में नहीं आता वो भाषा मैं नहीं पढ़ाता हूं, जिसमें समझ में आता वही भाषा पढ़ाता हूं। इसलिए जो मैं बता रहा हूं उसको कान खोल कर सुनिए, ध्यान से सुनिए, ठीक है। हिचकिचा गए तो हिचकिचा के रह गए इधर, और जिसने लगाई एड़ वो खंदक के पार था। आपके ये प्रश्न कहीं ना कहीं पढ़े होंगे, बस एक बार आपको पढ़ के जाना है और कुछ नहीं करना है, रट्टा नहीं मारना है। ये सारे प्रश्न आप कर लेंगे। देखो सामाजिक विज्ञान में बिल्कुल जैसा आपके क्वेश्चन पेपर में, क्वेश्चन बैंक में लिखा होता है, क्या वैसा नहीं छापना होता है, लिखना होता है अपनी भाषा में, उस बात को, सही बात को लिखिए, ठीक है। दो चीजें देखकर ही नंबर दे देते हैं। कौन कौन? एग्जामिनर। क्या आपकी भाषा सही होना चाहिए, थोड़ा सा लिखने का प्रभाव अच्छा होना चाहिए, मतलब प्रभावकारी लेख होना चाहिए बस। राष्ट्रवाद इतना इंपॉर्टेंट है, मैं तो कहता हूं जितना वेरी वेरी लिखूं उतना कम है, हजार वेरी इंपॉर्टेंट। राष्ट्रवाद का क्वेश्चन ना आए ऐसा हो नहीं सकता। राष्ट्रवाद से क्या तात्पर्य है? यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय होने में कौन सी परिस्थितियां सहायक हुई? ये पहला प्रश्न। आप पहले चैप्टर यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय, इसमें से क्या-क्या पढ़ेंगे वो बता रहा हूं। यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय के लिए उत्तरदायी कारण, यही दोनों प्रश्न सेम एक ही हैं। दूसरा प्रश्न आपको यह तैयार करना है, दो देशों पर ध्यान केंद्रित करते हुए बताइए कि 19वीं सदी में राष्ट्र किस प्रकार विकसित हुए। 2023 के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आया हुआ प्रश्न है और फिर आएगा। जर्मनी और इटली के राष्ट्र के रूप में विकसित होने का विश्लेषण कीजिए। ये दोनों प्रश्न इस प्रकार ये दोनों तरीके से पूछे जा सकते हैं। फ्रांस की क्रांति के कारणों का वर्णन कीजिए, यूरोप में राष्ट्रवाद के प्रभावों का वर्णन कीजिए। मात्र दो और दो ये चार, चार क्वेश्चन, ये चौथा है नंबर। ये चार प्रश्न आपको केवल पहले पार्ट से विस्तृत उत्तरीय पढ़ने हैं, ठीक है। यानी राष्ट्रवाद जो पहला प्रश्न है, ये तो हम कहते हैं चाहे लघु उत्तरी में आए, चाहे दीर्घ उत्तरी में आए, चाहे शॉर्ट में आए, तो आना आना है, 500% आना तय है। पहला प्रश्न। दूसरा देखिए, दूसरा, तीसरा, चौथा, ये चारों प्रश्न हम इसकी PDF दे रहे हैं, डिस्क्रिप्शन में फर्स्ट लिंक है जहां से आप क्लिक करेंगे या फिर modelpaper.info पर चले जाएंगे तो वहां पर आपको ये PDF मिल जाएगी। भारत में राष्ट्रवाद दूसरा पार्ट है, उसमें से कौन-कौन से, देखा पहले हम विस्तृत उत्तरी बता रहे हैं, फिर लघु भी बताएंगे कौन-कौन से तैयार करो, ऐसा नहीं है। पहले इतिहास के बताएंगे, फिर नागरिक शास्त्र, फिर भूगोल, तीनों पार्ट के हम बता देंगे, ठीक है। तो पहला अभी ये वीडियो है, इसका पहला पार्ट मतलब यही है, पहला पार्ट में आपको क्या बता रहे हैं, पहले पार्ट में केवल हिस्ट्री के इंपॉर्टेंट। राष्ट्रवाद भारत में विस्तृत उत्तरी। पहला प्रश्न आप क्या तैयार करेंगे इस चैप्टर में, भारत में राष्ट्रीयता के विकास के कारणों पर प्रकाश डालिए। और पहला प्रश्न और पहला पार्ट ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। या भारत में राष्ट्रवाद के उदय के प्रमुख कारण, ये ये प्रश्न आपका पीछा नहीं छोड़ेगा। भारत, देखो ऐसे तमाम प्रश्न इस चैप्टर में हैं, लेकिन हम कौन से लाए हैं, निचोड़ कर लाए हैं, छान करके, यही पढ़ना है आपको। भारत में राष्ट्रवाद के उदय के कारण बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत के स्वतंत्रता संघर्ष में महात्मा गांधी, ये ये एक नाम है जो नोट पर छपा है, हर आदमी की जेब में है, हर आदमी की जुबान पर है। महात्मा गांधी के योगदान का मूल्यांकन, और मैं श्योर हूँ यहाँ पर हंड्रेड परसेंट इस प्रश्न के साथ, ठीक है, ये अथवा भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में महात्मा गांधी का जितना आंदोलन जितने चलाए हैं महात्मा गांधी, वो बताना है आपको, या फिर महात्मा गांधी का सत्याग्रह पर एक निबंध लिखो, तो बात दोनों एक सेम ही है। असहयोग आंदोलन, जितने भी महात्मा गांधी के आंदोलन हैं लघुत्तरी में आने ही आने हैं। तो महात्मा गांधी के आंदोलन सत्याग्रह पर एक निबंध लिखिए, और या फिर असहयोग आंदोलन कब प्रारंभ हुआ, इसके प्रमुख कारण, इसके परिणाम का महत्व का विवेचन कीजिए। या 1920 में महात्मा गांधी द्वारा चलाया गया असहयोग आंदोलन किस प्रकार के से, किस प्रकार एक अभिनव प्रयोग था, इसे क्यों स्थगित करना पड़ा और इसका प्रभाव क्या पड़ा। या फिर इसी प्रश्न को ऐसे पूछा जा सकता है कि महात्मा गांधी ने, यानी प्रश्न ये एक ही है, इसको कई तरीके से पूछा जा सकता है कि महात्मा गांधी ने एक, इसको कैसे पूछा जा सकता है कि महात्मा गांधी ने भारत की स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए असहयोग आंदोलन चलाया, ठीक है, इस आंदोलन का परिचय देते हुए कि क्या यह अपने उद्देश्य में सफल रहा, ऐसा परिचय दो, स्वतंत्रता प्राप्ति के असहयोग आंदोलन, ठीक है, या फिर असहयोग आंदोलन से ही क्वेश्चन बनेंगे, किस प्रकार का आंदोलन था। और हम कहते हैं कि असहयोग आंदोलन जरूर पढ़ के जाना, और चाहे कुछ हो न पढ़ना इस चैप्टर से। असहयोग आंदोलन और गांधी जी के द्वारा चलाए गए जितने भी आंदोलन हैं, इसमें इसमें बस गांधी ही मेन है, ये समझिएगा। महात्मा गांधी द्वारा चलाए गए असहयोग आंदोलन का क्या अर्थ है, तो आ गया ना असहयोग की बात पूरा, ठीक। असहयोग का अर्थ यही है कि हम किसी प्रकार का सहयोग नहीं देंगे विदेशियों को। फिर चौथा प्रश्न इसमें यह तैयार करना है, सविनय अवज्ञा आंदोलन। ये एक बहुत बड़ा आंदोलन था, बहुत बहुत बड़ा आंदोलन, बहुत अच्छा आंदोलन, इस बहुत इंपॉर्टेंट है। महात्मा गांधी ने भारत की स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाया। इस आंदोलन का परिचय देते हुए बताइए कि क्या यह अपने उद्देश्य में सफल रहा, ठीक है। या पांचवा प्रश्न देखिए, भारत छोड़ो आंदोलन पर एक टिप्पणी लिखिए या निबंध लिखिए। या आप महात्मा गांधी द्वारा चलाए गए अंतिम आंदोलन, तो अंतिम आंदोलन कौन था, भारत छोड़ो आंदोलन, इस पर विस्तार से चर्चा कीजिए। स्वराज पार्टी का गठन किसने किया था, इस पार्टी के उद्देश्य क्या थे।
है ना। और 1930 में महात्मा गांधी ने नमक को अपने आंदोलन का आधार क्या बताया, इस आंदोलन का प्रभाव क्या पड़ा। अगर आप विस्तृत याद कर लेते हैं तो इन्हीं विस्तृत से लघुत्तरी भी बन जाएंगे, कोई दो राय नहीं है। सातवां प्रश्न है ये, सातवां प्रश्न का ही अथवा करके नमक सत्याग्रह, नमक सत्याग्रह। फिर आठवां प्रश्न है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना, और ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के कारण तथा उद्देश्य बताइए, या फिर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, कुल मिला के कांग्रेस आ जाए तो प्रश्न एक ही लिखना है, ठीक है। फिर आगे बढ़िए, तीसरा पाठ आता है, तो पहले पार्ट से पांच विस्तृत उत्तरीय और दूसरे पार्ट से आठ, इन आठ में से कोई पांच आप तैयार कर लीजिएगा, तो पांच इसमें से भी कोई तैयार कर लीजिएगा। भूमंडलीकृत विश्व का बनना, भूमंडलीकृत विश्व का बनना और ये इतिहास का ये अंतिम चैप्टर है, ठीक है। इसमें कौन-कौन से आपको याद करने, इसमें भी मात्र पांच प्रश्न आपको याद करने, यानी तीनों पार्ट से पांच पांच। और आप रट्टा मारने के लिए उत्सुक मत होना, रट्टा मारने से कोई कार्य नहीं बनता है, इसलिए रट्टा मत मारना, ठीक है। रट्टा नहीं मारना है। भूमंडलीकृत विश्व का बनना, ठीक, विस्तृत उत्तरीय प्रश्न देखिएगा। औद्योगिक देशों में महामंदी का सबसे बुरा प्रभाव अमेरिका पर पड़ा, ये कथन है और इस कथन की व्याख्या उदाहरण सहित आपको प्रस्तुत करना है। उदाहरण देकर समझाइए कि अमेरिका को जाने वाली समुद्री मार्गों की खोज हो जाने पर आधुनिक युग में पूर्व की अपेक्षा क्या बदलाव आया, भारतीय अर्थव्यवस्था पर महामंदी का क्या प्रभाव पड़ा, ठीक है। अगर आप इतिहास में तीसरा चैप्टर नहीं याद कर पा रहे हैं तो दो ऊपर के चैप्टर हंड्रेड परसेंट पढ़ के जाना, पांच पांच प्रश्न विस्तृत उत्तरीय, वहीं से आपका पेपर हल हो जाएगा, टेंशन नहीं है, समझ गए आप। लेकिन कंप्लीटली दो चैप्टर कर लेना आप। प्रथम आ, भारतीय अर्थव्यवस्था पर महामंदी का प्रभाव, ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन खासा। प्रथम विश्व युद्ध के कारण विश्व अर्थव्यवस्था पर पड़ने वाले सामाजिक और राजनैतिक प्रभावों का वर्णन कीजिए। प्रथम विश्व युद्ध के किन्हीं तीन परिणाम, यही कर एक ही प्रश्न है ये दोनों। विश्व अर्थव्यवस्था ने कैसे स्थान ग्रहण किया, इसमें तकनीकी का क्या योगदान था। या छठा प्रश्न देखिएगा, द्वितीय विश्व युद्ध, ये द्वितीय विश्व युद्ध है ना, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अंतर्राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय ना, अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था के समक्ष क्या समस्याएं थी, इसे ब्रेटन वुड्स सम्मेलन द्वारा किस प्रकार सुलझाया गया। तो ये छठा जो प्रश्न है इसको मत छोड़ना, कोई एक इसमें से बाकी छोड़ देना। छठा प्रश्न और पहला प्रश्न और दूसरा तीसरा प्रश्न, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कुल मिला के हम कह रहे हैं इसमें से पांच जरूर तैयार करना, छह हैं, पांच सेकंड चैप्टर से, ठीक है, सेकंड चैप्टर से भी पांच तैयार कर लेना। अब डिस्क्रिप्शन में पहली लिंक है या फिर modelpaper.info पर चले जाएंगे, मैं बताता हूं आपको, जब आप स्पेलिंग डालेंगे मैं अभी आपको बता देता हूं सर्च करके।
आप यहाँ देखिए modelpaper.info ऐसी स्पेलिंग डालेंगे, ठीक है, ऐसी स्पेलिंग डालेंगे तो आपको ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा, ठीक है। जब ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा तो आप यहाँ पर लिखा हुआ देख रहे हैं, क्या देख पा रहे हैं आप? लिखा हुआ ये देख पा रहे हैं कि यहाँ लिखा है सोशल साइंस PDF नोट्स 2023। इसमें आप यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा, ऐड चलेगी, क्लोज कर दीजिएगा। फिर यहाँ पर आप देखिए notes chapter one social science यहाँ डाउनलोड कीजिए। इसी के नीचे हम लगा देंगे क्या ये वाला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूसरा, ठीक है। तो ऐसे डाउनलोड कर लेना, ठीक है। अब चलते हैं अपनी तरफ, कहाँ यहीं थे, ठीक है। तो ऐसे डाउनलोड कर लीजिएगा। तो आप लोग इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। और कल हम इतिहास, नागरिक शास्त्र, अब इतिहास हो गया, फिर नागरिक शास्त्र के बता देंगे, भूगोल को बता, बता देंगे, तीनों पार्ट के हम बता देंगे दीर्घ उत्तरी। इसके बाद लघुत्तरी लगभग इन्हीं से बन जाएंगे, लेकिन हम लघुत्तरी फिर से बता देंगे इंपॉर्टेंट क्या है, ठीक है। बाकी ऑब्जेक्टिव हमारे प्लेलिस्ट में पड़े हुए हैं, उतने ही पढ़ लो, काफ़ी हैं।